आज का यहाँ वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज हम धावन सोडे से संबंधित जितनी भी जानकारी है उस संपूर्ण जानकारी का अध्ययन आज के इस वीडियो में हम देखने वाले। तो सबसे पहले हम जानते हैं धावन सोडा क्या है। देखिए, धावन सोडा जो आपका कपड़े धोने का सोडा है, जिसे यहाँ पर मैंने एक घड़ी डिटर्जेंट पाउडर लिया है, तो ये जो सोडा है कपड़े धोने का, इसे ही क्या कहते हैं, धावन सोडा के नाम से जाना जाता है। तो धावन सोडा का जो प्रचलित नाम क्या है, कपड़े धोने का सोडा। ठीक है, कपड़े धोने का सोडा, या फिर इसे शाब्दिक अर्थ में बोल सकते हैं धोने का सोडा। तो ये तो हो गया धावन सोडा क्या है। अब बात करेंगे इसका रासायनिक नाम क्या है। तो इसका जो रासायनिक नाम है, देखिए रासायनिक नाम है सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट। ठीक है, इसका रासायनिक नाम क्या है, सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट। अब इसका जो फॉर्मूला है, यानी कि रासायनिक सूत्र, देखिए दो नंबर में पूछा जाता है दसवीं में कि धावन सोडे का रासायनिक नाम एवं रासायनिक सूत्र लिखिए। तो इतना सा लिखना है, सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट और N A two C O three into ten H two O. ये हो गया इसका रासायनिक सूत्र। ठीक है, अब इसको जो बनाने की विधि है, वहाँ देखिए यहाँ सोडियम कार्बोनेट के द्वारा बनाया जाता है। Sodium N A two C O three, इसे कहते हैं सोडियम कार्बोनेट। यह है सोडियम कार्बोनेट। सोडियम कार्बोनेट की क्रिया जब जल से कराते हैं, यानी कि एच टू ओ से, तो आपका बनता है sodium carbonate decahydrate N A two C O three into ten H two O. अब देखिए यहाँ पर सो, सन, इसे संतुलित करना जरूरी है, तो यहाँ पर देखिए सोडियम कार्बोनेट तो वैसे का वैसे ही है, पर यहाँ पर टेन एच टू है, इसलिए यहाँ संतुलित करने के लिए टेन का गुना हो जाएगा। तो ये होगी इसकी बनाने की विधि। अब रही बात इसके गुण की, तो देखिए गुण तो बहुत ही सिंपल है, गुण इतने सिंपल है। देखिए किस तरह से लिखेंगे आप, इस एग्जाम्पल के द्वारा समझिए। देखिए आपने देखा होगा ये जो सोडा है ये सफ़ेद क्रिस्टली ठोस है, लगभग इसका रंग कैसा रहता है, सफ़ेद रहता है, जिसके बाद में ये जल में घुलता है, पानी में घुलता है या नहीं घुलता है। तो आप बोलेंगे घुलता है, तो पहला तो हो गया ये सफ़ेद क्रिस्टली, क्या गुण हो गया इसका पहला, सफ़ेद दूसरा हो गया जल में विलय, तीसरा हो जाएगा इसका, देखिए तीसरे में आप लिख सकते हैं, आप जानते हैं कि क्षारी किसे कहते हैं, क्षारी, क्षारी माध्यम होना, तो जिनका पीएच मान सात से अधिक होता है वहाँ होता है क्षारी। तो इसका जो जल में विलयन करेंगे आप, जल में घोलेंगे सोडे को, तो उसका जो विलयन है वहाँ कैसा रहता है, क्षारी रहता है। तो देखिए गुण इसके बहुत ही आसान है कि यहाँ सफ़ेद क्रिस्टली ठोस है, इसका जलीय विलयन क्षारी होता है, यहाँ जल में कैसा होता है, विलय होता है। अब रही बात इनके उपयोग की, तो देखिए घरों की साफ सफाई में, साबुन उद्योग में, कागज उद्योग में और प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में, और साथ ही साथ जल की जो स्थायी कठोरता है उसको हटाने के लिए भी धावन सोडे का उपयोग किया जाता है। बहुत ही सिंपल, देखिए रटना नहीं है, जो आपके आसपास जो उदाहरण देखने को मिलते हैं उन्हीं को लिखना। देखिए तो आप लिख सकते हैं कि कपड़े धोने में, घरों की साफ सफाई करने में, साबुन उद्योग में, कागज उद्योग में, प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में और जो जल की स्थायी कठोरता को हटाने में धावन सोडे का उपयोग किया जाता है। तो देखिए बढ़िया से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसका रासायनिक नाम भी पूछा जाता है, इसको बनाने की विधि, देखिए ये बनाने की विधि है इसकी, इसका रासायनिक नाम यहाँ से लिख लीजिएगा, सूत्र, ठीक है, और धावन सोडे के गुण और इसके उपयोग, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, और फिर भी कोई डाउट है आपको तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, आपकी समस्या का समाधान करने का प्रयास किया जाएगा।